मूवी के स्टार्ट होते ही हमें एक लड़का ट्रैविस दिखाया जाता है जो उस वक्त एक होटल में रूम ले रहा होता है और जब वो अपनी रूम में जाता है तो वहाँ पर पहले से ही रहने वाले दो लोग जिसमें लड़की का नाम विक्टर और लड़की का नाम एंका होता है बस वो room खाली करके जा ही रहे होते हैं तब Travis उन दोनों को drink offer करता है और drink लेने के बाद Aika नहाने के लिए washroom में जाती है थोड़े दियर गुजरने के बाद Victor Aika से कोई बात पूचने washroom में जाता है और जब वोगए जाता है वो कुछ होने लगता है और फिर वो भी बेहोश हो जाता है थोड़ी दिर बाद कुछ लोग वहाँ आते हैं और उन दोनों को उठा कर ले जाते हैं और यहाँ पर एक बड़ा सीक्रेट कि वो यहाँ तक आखिर कैसे पहुंचा और इतनी ही देर में दो गार्ज वहाँ पर आते हैं और एंका को उठाकर ले जाते हैं ऐसा विप्टर के सामने होता है और वो चाहते हुए भी उसके लिए कुछ नहीं कर पाता इसके बाद हमें एक लड़का स्कॉर्ट दिखाया जात जिसकी एक हफते बाद एक लड़की जिसका नाम एमी था उसके साथ शादी होने वाली थी तब स्कॉर्ट का फ्रेंड कार्टर उसे बैचलर पार्टी के लिए लास वेगस लेकर जाता है उन्हें उनके बाके दो फ्रेंड भी वहीं मिल जाते हैं वो फ्रेंड्स एक वहाँ कोई भी नहीं था तब स्कॉर्ट के पास एमी की कॉल आती है और वो उसे बाते करने लग जाता है तब उसके इलावा बाकी सब आगे बढ़ जाते हैं स्कॉर्ट एमी से बात कर लेने के बाद उन सब को ढूंडता है लेकिन कोई भी उसे नहीं मिलता और तब ही ये सब उसके फ्रेंड्स कर रहे थे जो के एक प्रैंक था और ये सब कुछ उसके फ्रेंड्स ने उसके लिए प्लैन किया हुआ था फिर वो सब वहाँ पर पार्टी करते हैं और कैंडरा स्कॉर्ट को लेकर वहाँ से चली जाती है और दूसरा फ्रेंड जेस्टिन उन सब क देख रहा था कोई भी लड़की जस्टिन के पास नहीं आ रही थी और तब निकी उसे अपना कार देकर माइक के साथ वहां से चली जाती है दूसरी तरफ हम स्कॉट और कैंडरा को देखते हैं लेकिन स्कॉट उसे मना कर देता है क्योंकि एक बार पहली भी एमी से चीट करते हुए पकड़ा गया था और दुबारा वो ये गलती नहीं कर सकता था और इतनी ही दिर में माइक और निकी भी वहां पर आ जाते हैं तब स्कॉट और कैंडरा उन्हें अकेला वहीं पर छोड़कर चले जाते हैं अचानक से स्कॉट की तबियत खराब होना शुरू हो जाती ह और वो उस क्लब से बाहिर आ जाता है और तब वो देखता है कि वो टैक्सी ट्राइवर अभी तक वहीं खड़ा हुआ है तब उसे देखकर वो वापिस अंदर जाने की कोशिश करता है लेकिन वो दर्वाजा लॉक हो चुका था देखते ही देखते वो भी होश हो जाता है तब वो टैक्सी ड्राइवर उसके पास आकर खड़ा हो जाता है इसके बाद हमें दखाया जाते हैं इलीट हेंटिंग के कुछ लोग जो कुछ लोगों को लेकर जा रहे होते हैं नेक्स मार्निंग जब स्कॉड को होश आता है तब वो तो लो देखता है कि वो होटल में अभी तक वापिस नहीं आया है ये सुनकर स्कॉट उसे काल करता है लेकिन उसका मुबाइल भी आफ होता है तब वो लोग सोचते हैं कि शायद माइक वापिस आ जाएगा लेकिन असल में माइक भी इलिट हंटिंग कलब के लोगों का शिकार बन चुका था उन्होंने उसको भी एक लोक अप में बंद किया हुआ था माइक खुद को उस लोक अप में कावा कर काफी पैने को जाता है और तब ही दो गार्ड वहाँ पर आते हैं और उसे वहाँ से निकाल कर ले जाते हैं वहाँ से ले जाने के बाद वो लोग उसे एक चेर से बान देते हैं और यहाँ पर हम देखते हैं कि चेर पर उसे डिस्पले की तोर पर बिठाया गया था और बहुत से अमीर लोग उसकी नुमाईश के लिए इद्धियत बैटे हुए थे वो सब लोग माईक की तरफ से आपस में बैट लगा रहे थे जैसे कि वो अपनी जिंदगी की भीक मांगेगा या फिर पैसों का लालच देगा या फिर अपनी फैमली का वास्ता दे कर जान बचाएगा यानि अपनी जान बचाने पर उसकी एकस्क्यूस पर वो सब बैट कर रहे थे तभी माईक के पास एक आदमी आता है और वो उसकी फैस पर एक मास लगा गर आउट लाइन बनाने लगता है और तब माईक उसे अपनी फैमली का वास्ता देता है और यहाँ पर हम देखते हैं कि जिसने family वाला option चूस किया था वो जीत जाता है इसके बाद वो आदमी माईक के face की skin कार देता है और उसको निकाल लेता है उसके साथ ऐसा होता देख कर काफी enjoy करते हैं यहाँ पर यह बात जाहिर होती है कि इस movie के पहले part में हर इनसान का एक fix rate था और दूसरे part में लोगों की online demand की जाती थी लेकिन third यानि इस part में तो सारे limit से cross हो जाती हैं जिन्दा इनसानों पर जुआ खेला जा रहा था माइक के friend निकी के card की through उसका address डूनते हैं जो card उसने जस्टिन को दिया था वो एक trailer में रहती थी और जब वो वहाँ जाते हैं तो वो देखते हैं कि वो बंद है अब जाहिर है उनने माइक को डूनना था तो वो window से ही अंदर चले जाते हैं और जब वो माइक को सर्च कर रही होते हैं तब Kendra एक आदमी के साथ वहाँ पर आती है और उनकी उपर इसे प्ले में होती हैं और वहाँ पर उसे लिटाकर एक आदमी वो सारे इंसेक्ट्स उसके उपर छोड़ देता है जो सारे इंसेक्ट्स उसके मुमें घुसकर उसका दम घोड़ देते हैं उसका सास बंद हो जाता है और वो मर जाती है on the other hand Kendra भी उन सब के साथ निकी को और जैसे ही वो लोग वहाँ पर पहुछते हैं वो लोग उने भेहोश कर देते हैं और उसी कलब में ले आते हैं हैं और वही पर उन्हें विक्तर भी मिल जाता है जो उन्हें बता यहाँ जता है कि कार्टर भी उस कलब का मेंबर था स्कॉर्ट को कुछ भी समझ नहीं आ रहा होता और इस बार हम डिस्पले में जस्टिन को देखते हैं जिसे कार्टर भी वहाँ पर बैठ कर देख रहा होता है तब एक लड़की क्रीपी सा मास्क पैन कर अंदर आती है और एक क्रॉस बो से जस्टिन पर निशाने लगा रही होती है वो बहुत सारे तीर उसके अंदर गुसा देती है और लास्ट में एक तीर उसके सर के आरपार करके उसे मार देती है इसके बाद उनका में इवेंट शुरू होता है जिसने स्कॉर्ट को पूरी तरह से तैयार करके उस डिस्पले में बिठाया जाता है और उसे मारने कोई ओर नहीं आता बलके उसका बेस्ट फ्रेंड कार्टर आता है कार्टर स्कॉर्ट को बताता है कि सब कुछ उसे प्लैन किया था और वो ये थी ट्रैविस बिल्कुल ठीक वक्त पर स्कॉट को अजाद कर देता है क्योंकि आउडियन्स की यही डिमांड थी तब स्कॉट और कार्टर के काफी लडाई होती है और स्कॉट उसे मार कर काफी जखमे कर देता है और वहां से चला जाता है दूसरी तरफ विक्टर एक गार्ट को मार कर लॉक अप से बाहर तो आ जाता है लेकिन दूसरे गार्ट को मारने की वज़या से वो खुद भी मर जाता है स्कॉट एक रूम में जाता है जहां पर मरे हुए लोगों का सारा सामान पड़ा हुआ था वहां से वो एक फोन डोन कर पुलिस को कॉल कर देता है लेकिन ट्रैविस जब वहां पर पहुँचता है तब तक बहुत देर हो चुकी थी और पुलिस उस जगा के लिए निकल भी चुकी थी सारे क्लाइट्स बिलकुल सही सलामत वहां से क्लाइफ से लगों के कि स्कॉर्थ केंड़ा को लॉग अप से बाहर से भागता है euh기에 पीच और तक को उता हुद हो इस महा है। वो स्कॉर्ट को भी वहां से बाहर निकलता हुआ देख लेता है और कार्ट से उतर कर जल्दी से वो में गेट को लॉप कर देता है और तब स्कॉर्ट अंदर ही बुरी तरह फस जाता है और उस बिल्डिंग में बहुत बड़ा ब्लास्ट हो जाता है फिर हमें दिखाया जाता है काटर जो सकॉ Minh की डेफ्ट होने के बार एमी को होसला दे रहा था और तब एमी रात को उसे यही रुखने का कहती है सब कुछ वैसा ही हो रहा था जैसा काटर चाहता था लेकिन सकॉ Minh अभी मरा नहीं होता वो भी भी जिन्दा होता है और वो दोनों मिलकर कार्टर को बेस्मेंट में ले जाकर उसे वहाँ बान देते हैं और वही पर स्कॉर्ट उसे एक भयानक मौत दे कर अपना रेविंज ले देता है यहाँ पर स्कॉर्ट का बदला पूरा हो जाता है और बुराई का बुरा अंजाम होता है वो दोनों मिल जाते हैं और उनकी हैपी एंडिंग हो जाती है और इसी के साथ मूवी भी